बच्चा समझ कर जब देवर को मैंने अपने बिस्तर पर सुला लिया, फिर उसने मेरे साथ वो किया, जिसे सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे, मेरा नाम शिवानी है और मेरी उम्र 24 साल है, मेरे पती दूसरे शहर जा रहे थे, जब उन्होंने खास कर मुझे बोला कि म मेरे छोटे भाई का ख्याल रखना, वो सिर्फ 12 साल का था, मैं मान गई, अब मैं उसे रोज स्कूल छोड़ने जाती, और लेने भी आती, और रात को वो मेरे ही कमरे में सोता, जब एक दिन मेरी मुलाकात उसके सर से हुई, तो मैं ये देखकर डर गई, कि वो मेरा पुरान आशिक था, मैं घर वापस तो आ गई, लेकिन ये बात मेरे देवर को पता चल गई, और वो अब मुझे बार बार ब्लैकमेल करता, कि वो भाई को बता देगा, अगर मैंने उसकी एक शर्त पूरी नहीं की तो, मैं समझी, कि वो मुझसे पैसे मांगेगा, या फिर कोई मेरी शादी को अभी चोथा महीना हुआ था, जिंदगी बहुत ज्यादा हसी खुशी गुजर रही थी, मेरे घर में हम सिर्फ तीन ही लोग थे, मैं मेरा पती और मेरा देवर, एक दिन मेरे पती को जोग के सिलसिले से बाहर दूसरे शहर जाना पड़ा, और वो मुझसे कह क कर गए कि मेरे भाई का ख्याल रखना, और मैंने अपनी महबत का इम्तिहान दिया, और मैं अपने देवर का बहुत ख्याल रखती थी, क्योंकि वो बच्चा था, और मुझे शुरू से बच्चों से बहुत ज़्यादा महबत थी, मैं उसे खुद ही स्कूल छोड़ कर आती, और फिर छुट्टी के वक्त खुद ही उसे लेकर आती, स्कूल मेरे घर से ज़्यादा दूर नहीं था, मुझे आने और जाने में बस 20 मिनट ही लगते थे, लेकिन मैं इस बात से हैरान थी, कि ये बड़ा हो रहा है, लेकिन मेरे पती को ना जाने क्या परिशानी थी, वो त भी वो भाई को ऐसे चुपा चुपा कर रखते हैं, लेकिन मैंने इस बात पर कोई ज़्यादा बहस नहीं की, और फिर मैंने अपने पती का ख्याल रखते हुए, मैंने अपने देवर का ख्याल भी ऐसे ही रखना शुरू कर दिया, जैसे मेरे पती रखते हैं, जैसे वो मैं जब एक दिन उसे स्कूल छोड़ने गई, तो कोई स्मार्ट सा इंसान अंदर स्कूल में जा रहा था, उसे देखकर तो मेरे पैरो तेले जमीन निकल गई, क्योंकि वो कोई और नहीं, वो तो मेरा पुराना आशिक था, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है, ये यहां कैसे, ये तो कैसे हो गया, मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था, कि मेरी और उसकी मुलाकात यहां पर यू ऐसे बीच रास्ते में हो जाएगी, जिन्दगी के ऐसे मोड़ पर, वो मेरे सामने ऐसे कैसे आ सकता है, वो मुझे इस तरह से कैसे मिल सकता है, नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, बि अपने घर आ गई, और जब मैं घर आई, तो मेरे पसीने छूटे हुए थे, आमन मेरे पास आया, और आकर पूछने लगा, कि भाबी तुम्हें क्या हुआ है, जब मुझे पूछ रहा था, तो उसके चहरे पर हलकी सी मुस्कुराहट थी, मैंने जल्दी से अपना चहरा नी से पानी का गिलास दूर जाकर गिरा, क्योंकि आमन के देखने का अंदाज बिल्कुल भी ऐसा नहीं था, कि मैं यह समझूं कि यह कोई बारा साल का लड़का है, वो बहुत ही ज़्यादा प्यासी नजरों से मुझे देख रहा था, मैं इतनी ज़्यादा बेचैन हो गई थी कि मैंने उसका हाथ बाजू से पकड़ कर उसे कमरे से बहा निकाल दिया और अपने कमरे की कुंडी लगा दी, मैं जब बैड पर बैठी हुई थी, तो मेरा जिस्म बहुत बुरी तरह से काप रहा था, मेरे लिए ये बात बरदास से बहार थी, कि मैं एक बारा साल के लड़ निकाल कर फैक दिया, फिर ये सोच मुझे परिशान करने लगी, कि आखिर क्यों, क्यों मैं उससे इतना घबरा रही हूं, मैंने अपने दिल को थोड़ी तसल्ली दी, और फिर मैं कमरे से बहार निकल गई, आमन भी घर से बहार निकल चुका था, मैंने हिम्मत की, और मैं घ पीता सही कहते थी, कि जहां पर सिर्फ दो लड़के हों, उस घर में अपनी बेटी की शादी कभी मत करो, लेकिन मेरी ममी ने एक नहीं मानी थी, और मेरी शादी यहां पर कर दी थी, अब मुझे अपने पापा की वो बाते बहु ज़्यादा याद आती हैं, कि काश पापा क इस बात को उस वक्त किसी ने समझ लिया होता, तो आज हालात बिलकुल अलग होते, मेरी शादी जब महों से हुई, तो वो मेरा बहु ज़्यादा ख्याल रखते थे, और अब तक रखते आये थे, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, घर के हालात को देखते हुए, उ इसकी वज़े से वो पहली वाली नोकरी छोड़ चुके थे, और अब उन्होंने जब दूसरी नोकरी ज्वाइन कर ली थी, तो ज्वाइन करे हुए कुछ ही दिन हुए थे, और उन्हें शहर से बहा जाना पड़ा, लेकिन वो जब शुरू-शुरू में शहर से बहा जाते तो वो जल्दी ही घर वापस आ जाते थे, वो हर रात को वापस आ जाते थे, लेकिन इस बार उन्हें कुछ ज़ादा दिनो के लिए ही जाना था, इसलिए मुझे कुछ डर सा लगा, पहले तो मैंने उनसे यही कहा था, कि जाने की कोई जूर्द नहीं, लेकिन उन्होंने पक्की नोकरी तो नहीं, जिसके लिए मैं उने मना कर सकूँ, इसलिए मुझे हर हाल में जाना पड़ेगा, मैं क्या कर सकती थी, अब तो मम्मी भी इस दुनिया में नहीं थी, जो उनको अपने पास बुला लो, भाबी और बहने, सब अपने अपने घरों में बीजी थी, अब मेरी जिन्दगी इतनी जादा मुश्किल हो जाएगी, एक दिन अपने देवर को सकूल छोड़ने गई, तो वो वहीं पर खड़ा था, और मुझे देखतर है गया, ये बात मेरे देवर ने नोट कर ली थी, मैं जल्दी से सकूल के अंदर गई, क्योंकि आज मेरे देवर के स अब बेचारी मेरी सास तो थी ही नहीं, इसलिए मैं उसकी मा की सूरत में उसके सकूल वालों से मिलने के लिए चली गई, जैसे ही मैं मीटिंग रूम के अंदर गई, वो मेरे बिल्कुल सामने बैठा हुआ था, उसकी नजर मुझ पर पड़ी, तो वो जल्दी से खड़ा हो हुई थी, वो बच्पन अब नहीं था, मैंने जल्दी से चहरा नीचे कर लिया, लेकिन शायद देर हो चुकी थी, वो पता नहीं कितनी देर तक मुझे ऐसे ही देखता रहा, तभी अमन ने उसे सर कहकर उसका ध्यान मेरी तरफ से हटाया, उसने बोला, सर ये मेरी भावी है अमन ने मेरा इंट्रो करवाया, तो वो थोड़ा खोश में आया, और बहुत इज़त के साथ मुझे से बात करने लगा, मैं बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज थी, पता नहीं क्यों, मैं फिर से अपने अधीद में जा चुकी थी, अमन ने उसकी नजरों से पता नहीं क्या से क्या समझ लिया था, मैंने बस थोड़ी बहुत बात की, और फिर अमन से कहा, कि अब घर चलो, घर में काफी काम है, लेकिन पता नहीं कब, उसके सर ने हमारे लिए, खाने पीने का सामान मंगा लिया, अमन खाता जा रहा था, और कहता जा रहा था, कि भाबी, आप मेरे साथ रोज आ जाया करे, सर ने तो आज बहुत मोज ही करवा दी है, मैंने हिम्मत करते हुए सिर्फ दो निवाले लिए, और फिर उठकर बाहर आ गई, अमन काफी देर के बाद बाहर आया, उससे पहले उसका वही सर मेरे पीछे आ गया था, मैं तो खुद को पहले ही बचाती हु आ रही थी, मैंने जल्दी से आटो में बैठ कर, अमन को इशारा किया, जो अपने दोस्तों के साथ खड़ा हुआ था, हम लोग घर वापस आ गए, घवराहट की वजए से मुझे सांस लेने में बहुत ज़्यादा परिशानी हो रही थी, अमन घर आ गया, और कहने लगा, अ कितने अच्छे हैं न, आप जानते हैं उन्हें पहले से, मैंने कहा नहीं नहीं, मैं तो नहीं जानती उनको, मेरा तो उनसे दूर तक कोई तालुक नहीं, अच्छा अच्छा भाबी, रिलेक्स, क्यो इतनी ज़्यादा घबरा रही हैं, मैंने कहा, मैं तुम्हारे भाई की वज़े से परिशान हूँ वो पता नहीं कब वापस आएंगे मैंने बहुत फिकर से कहा और हाथ में पकड़े हुए गलास की थर्थ रहट की वज़े से वो महसूस हो रहा था बात करने के बाद वो मुझ पर ताने कस्ते हुए हसा और कहने लगा कि भाई यहां नहीं है तो क्य बात सरहर्ष तो है ना उसने ऐसा इसलिए कहा ताकि मैं यह समझ सकूँ कि वो हर बात जान चुका है मैं इतनी जादा डर गई थी कि मैंने उसके आगे हाथ जोड़ दिये कि भगवान के लिए किसी को भी मत बताना तो वो मुझ से कहने लगा कि यह तो मुझ पर है ना कि मैं इस राज को कब तक अपने दिमाख में रखता हूँ लेकिन भाबी आपको देखकर लगता नहीं कि आप इस कदर मैं तो आपको बहुत सीधी साधी समझता था और आप लगती भी कुछ ऐसी ही है लेकिन आपने कैसे कैसे गुल अपने जमाने में खिलाए हुए हैं आप आपको मेरी एक शर्त पूरी करनी पड़ेगी मैं इतनी जादा डर गई थी और इतनी बड़ी मुसीबत में फस गई थी कि मैंने उसकी सारी शर्त मानने के लिए हामी भर दी मैंने उससे कहा कि मुझे तुम्हारी हर शर्त मनजूर है क्योंकि मेरे दिमाख में तो यही था कि वो मुझसे पैसे मांगेगा यह कोई कीमती चीज इसलिए मैं बहुत जादा मुतमें थी अमन तुम्हें जो कुछ चाहिए मुझे बताओ मैं तुम्हें दे दूंगी मेरे इन जुड़े हुए हाथों की तरफ देखो भगवान के लिए किसी को नहीं बताना अमन ने कहा जी में और जादा देर हो अरे भाबी मैं आज बहुत जरूरी काम से बहार जा रहा हूं परसो तुम्हें जरूर बता दूंगा यह कल आप इतनी बेचान ना हूं यह कहकर वो बहार चला गया और मुझे पूरी रात के लिए टेंशन में छोड़ गया खैर मैंने हिम्मत की और अ बजने के बाद मैंने उसकी कॉल नहीं उठाई और वो बोल बोल कर खुद ही बंध हो गया अमन पूरा दिन बहार घूमने फिरने के बाद घर वापस आया तो मैं उसका इंतजार ही कर रही थी वो मुझे से कहने लगा कि भाबी शर्त मैं आपको परसो ही बताऊंगा और मैं उसकी उम्र और उसके सभाव का अंदाजा करने लगी मैं अपने कमरे में चली गई और रात भर टैंशन में ही रही ना में धंक से खा सकी और ना ही पी सकी ना जाने मुझे ऐसा क्यों लगा कि साथ वले कमरे में कोई बात कर रहा है हमारे घर में सारे कमरे ऐसे ही थे बराबर बराबर मुझे आवाज पहले से और ज़्यादा आने लगी तो मैंने अपने कमरे की दिवार के सुराख में से बाते सुनने की कोशिश की मेरे पैरो तले से तो जमीन ही निकल गई क्योंकि साथ वाले कमरे में मेरा देवर एक लड़की के साथ चिपकर बैठा हुआ था वह लड़की उसके बहुत ज़्यादा करीब थी और वो उसके कान में बार बार कोई बात कह रहा था ये सिलसिला काफी देर तक चलता रहा पहले तो मेरा दिल करा कि अभी जाकर इसका हाथ पकड़ कर इसके मुँपर इतने थपड़ मारों कि गिन ना सके लेकिन फिर अगले ही पल मुझे ये सोच परिशान करने लगी कि अमन बहुत ज़्यादा चलाक है ये ना हो कि मेरे जाने से पहले इस ओरत को इधर उधर चुपा दे और फिर अपने किये को माने ही नहीं कहे कि मैंने तो कुछ नहीं करा इसलिए मैंने एक दो दिन इंतजार करने का सोचा कि मैंने इसे अगर दोबारा इस हालात में देखा तो फिर मैं इसे कभी भी माफ नहीं करूंगी खैर बहुत ही मुझे याद आया तो मैं जल्दी से उठी और जाकर अमन को जगाया वो एकदम हडबडा के उठ गया और कहने लगा कि भाबी कम से कम छुटी वाले दिन तो मुझे आराम से सोने दिया करें वो मैं कह रही थी कि मैं गरम गरम नाश्ता बनाने जा रही हूं तुम भी खालो वो मेरे चहरे की तरफ देखने लगा फिर वो मुझसे बीना कुछ कहे ही मेरे पीछे-पीछे किचन में आ गया बात का गलत मतलब ले गया और कहने लगा कि भाबी रात को जागना तो आपका काम है किसी की यादों में मैं भला मासूम सा बच्चा क्या करूंगा रात को जाग कर मैं उसकी इस बात पर बहुत जादा शर्मिंदा हो गई और फिर और कोई बात ना कर सकी वो बहुत मजे से नाश्टा करने लगा और जब पेट भर गया तो वो मुझसे कहने लगा कि भाबी मेरी बात सुनो आप यूँ ही न डर जाया करें बहुत अच्छी है आप और आप मेरी शर्ट सुन लीजिए मैं एक ही शर्ट पर भाई को ये बात नहीं बताऊंगा अगर आप मेरी ये बात मान लेंगी और इसके बाद आमन ने मुझसे जो कुछ भी कहा वो सुनने की हिम्मत मैं कहां से लाई मैंने किस तरह से वो बात सुनी और किस तरह से वो बात सही ये तो मेरा भगवान ही जानता है वो तो मेरे साथ मैंने कहा अमन आखिर तुम्हें शरम क्यों नहीं आई यह बात कहते हुए आसु मेरी आँखों से तेजी से बह रहे थे मैं लगतार उसको देखे जा रही थी अभी शादी यह अपनी कही बात पर शर्मिंदा हो जाए यह समझने के काबिल हो जाए कि यह मेरी मा समान है मैंने उससे मा जैसा ही सलूक किया लेकिन कभी देवर भी भाबी मा जैसे रिष्टे को समझ सकते हैं क्या वो कभी भी नहीं समझते इसलिए ही इस घटिया इनसान ने इतनी कम उमर में इतनी घटिया बात कर दी थी मैंने उससे कहा तुम्हें अंदाजा भी है कि त आप सुन रही हैं अगर आपने मेरी बात पर गोर नहीं किया तो आप इसके जिम्मेदार खुद होंगी ये तो बिल्कुल वही बात हुई कि आगे कुआ और पीछे खाई अगर मैं उसकी बात नहीं मानती तो भी फस्ती हूँ और अगर मान लेती हूँ तो भी मैं ही मरती इसलिए बहुत सोचने समझने के बाद मैंने ये सोच लिया कि ऐसी जिन्दगी से तो मोध ही बहतर है बेशुमर आशू मेरी आँखों से बहते हुए मेरे गालों पर निकले और मैं ये ही कह रही थी भगवान मेरी मदद कर दे मैं क्या करूँ मैं वहीं कीचन के स्टूल पर बैठ गए कि आखिर मैं ये शर्त कैसे मानूं मैं क्या करूँ मैं ये सोचती ही रही लेकिन मैं कुछ समझ नहीं सकी और फिर मेरा खाना भी जल गया और ना मैं नाश्ता कर सकी और ना कुछ और मैं बस वहीं कीचन में बैठी रोती रही अमन कहीं बहार जा चुका था मेरे दिल से इसके लिए नफरत ही निकल रही थी कि यह इतना सलड़का मेरे दिन रात चैन्स कुन का कितना बड़ा दुश्मन बन चुका है भगवान इसे अकल दे दे अभी से बाहर गए हुए कुछ ही देर हुई थी कि वो वापस आ गया और आकर कहने लगा कि भाबी आपने क्या सोचा है मैंने कहा अमन ये सब तुम क्या कर रहे हो किस बात का बदला तुम मुझे से ले रहे हो भाबी जी आखिर किस बात का बदला मुझे तुम से लेना है आप तो मेरी मा जैसी है और फिर भला अपनी मा को कौन तंग करता है इसकी एक एक बात से शैतानिय जहलक रही थ मेरा दिल चाहा रहा था कि मैं इसका मूँ नोच कर रख दूँ, इसके गालों पर इतने थपड मारूं कि इसे सब होश आ जाए। कुछ नहीं तो मेरे दिन के उजालों पर अंधेरा चाह जाएगा। मैं चुप चाप बैठी रही कि मैंने देखा दिन ढलने लगा है। मतलब कि मुझे मोत आने में कुछ ही देर बाकी है। देखते ही देखते रात के नो बज गए और मैं खाना बनाने लगी और खाना बना कर मैं नहा धो कर भगवान से प्रात्ना करने लगी। कि दर्वाजे पर जोर जोर से दस्तक होने लगी। इसलिए मैंने दर्वाजे पर होने वाली दस्तक के परवाक किये भी नहीं पूजा को चालू रखा। दस्तक अब तक हो रही थी। लेकिन मैं इस पाप से बचने के लिए भगवान के सामने ही खड़े रहना चाहती थी। अब दरवाजे पर होने वरी दस्तक रुख चुकी थी और मैं पूजा भी कर चुकी थी तबी मुझे बाहर वाला दरवाजा खुलने की आवाज आई मैं तेजी से उठी और मैंने अपने कमरे की कुंडी लगा दी दरवाजे पर आमन ही था उसके पास घर की डुप्लिकेट चाब भी होती थी इसलिए वो घर में आ चुका था उसने मेरे दरवाजे को खुब खट खटाया लेकिन मैंने दरवाजा नहीं खोला बस उसकी आवाज आई कि भाबी आप अपने लिए खुद मुसीबत इकठा कर रही है आपको अपना खुद ख्याल नहीं है तो कोई आपका ख्याल किस तरह से करेगा वो काफी देर तक दरवाजे पर खटा होकर बोल बोल कर चला गया लेकिन मैंने भी सोच लिया था कि आज की रात मैं भी दरवाजा नहीं खोलूंगी फिर चाए कुछ भी हो जाए देख लूंगी पूरी रात मैंने स्कून से सोकर गुजाली और फिर सुबह उठते ही मैं किचन में गई और मैंने अमन से कहा कि आज से तुम खुद ही स्कूल चले जाया करो क्योंकि मुझे बहुत सारे काम होते हैं वो मेरे मुझे तरफ देख रहा था उसने मुझे एक भी शब्द नहीं कहा साथ में उसने अपना बैग उठाया और घर से बहार निकल गया लेकिन मैं कुछ ही देर के बाद रास्ता बदल कर उसके पीछे ही चली गई क्योंकि मैं भी देखना चाहती थी कि ये किन कामों में पड़ा हुआ है और इसकी जान पहचान किन लोगों के साथ है क्योंकि उसकी जितनी उम्र थी उससे तो बहुत बहुत बड़े काम ये कर रहा था मैं उसके पीछे पीछे चल रही थी उसको पता नहीं था कि मैं उसके पीछे आ रही हूँ और मैं रास्तों को बदल बदल कर चल रही थी मैं उसके स्कूल पहुँची तो मैंने गार्ड से पूछा कि आमन स्कूल पहुँच गया तो वो मुझसे कहने लगा कि हाँ वो तो पहुँच गया है मैं कुछ मुतमाइंसी होकर घर की तरफ लोट आई मैं घर की तरफ जब लोट रही थी तो सरहर्ष मुझे रास्ते में मिले और मुझे कहने लगे कि तुमने मेरे साथ ऐसा आखिर क्यों किया वो मुझे गुसे में था और मेरी तरफ लगतार देख रहा था मैंने पहले तो तेज से चलना शुरू कर दिया लेकिन जब उसे लगतार अपने पीछे आते हुए देखा तो मैं एक जगार रुक गई और मैंने उससे कहा कि अगर अतीत नहीं भूलाया जाता तो उस वक्त तुमें गायप नहीं होना था और अब जब मैं अपने घर में बहुत ज़्यादा खुश हूँ तो तुम मुझसे ये सब बाते क्यों करने की कोशिश कर रहे हो तुमें क्या लगता है कि तुम्हारी ये सब करने से मैं अतीत में चली जाऊंगी तो ऐसा कभी नहीं होगा ये तुम्हारी भूल है मैं उसे जल्दी से सुना कर और तेजी से चलती हुई अपने घर की तरफ आ गई और घर में आ गई मैं बहुत हैरान हो गई कि दरवाजे पर लगा ताला अब दरवाजे पर नहीं था मैं घर में गई तो मुझे ये देखकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि घर में महन खड़े थे लेकिन वो हमेशा की तरह मुस्कुरान नहीं रहे थे वो ठके हुए थे लेकिन मैं एकदम से जाकर उनके सीने से लग गई वो जल्द ही मुझे एक तरफ करके कमरे में चले गए मैं उनके इस विवार से बहुत ज़्यादा परिशान हुई कि आचानक क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है एकदम से मेरे दिमाख में आया कि आमन ने शायद इने कुछ गलत बताना दिया हो वो नहां कर जब बाहर निकले तो मैंने उनसे कहा कि मैं नाश्ता बना चुकी हूँ आ जाओ कर लो तो उन्होंने बहुत ठंडे लहजे से जवाब दिया कि मैं नाश्ता करके आया हूँ मैंने उनके करीब जाकर पूछा कि मोहन कुछ हुआ है क्या तो वो मुझसे कहने लगे कि नहीं अभी कुछ हुआ तो नहीं लेकिन बहुत जल्द बहुत कुछ होने वाला है तुम जाओ मोज करो मैं टिप टिप रोने लगी और ये सोचने लगी कि भगवान किसी भी तरह मेरे अतीज से मेरा पीछा चुडवा दे मैं नहीं जानती कि मेरे कौन कौन से पाप इतने ज़्यादा है जिसकी वज़े से मुझे ऐसी सजा मिल रही है आमन के आने पर मोहन का मूड बिलकुल ठीक था और वो उससे हस हस कर बाते कर रहे थे मेरे दिल में आमन के लिए बहुत ज़्यादा नफरत आ चुकी थी ये लड़का मेरे लिए बहुत बड़ा बवाल बन चुका था मोहन ने मुझे कहा कि अब मैं आ गया हूँ तो कुछ दिन के लिए अच्छा रहेगा कि तुम अपनी मम्मी के यहां पर होकर आओ लेकिन मैं क्यूं जाओं अभी तो आप घर वापस आये हैं मुझे कही नहीं जाना लेकिन भगवान को कुछ और ही मंजूर था कि तभी शाम को मेरे घर से कॉल आ गई कि छोटी भावी की तबियत बहुत ज़्यादा खराब है इसलिए मुझे जल्दी से वहां जाना होगा मोहन मुझे वही मम्मी की तरफ घर के बाहर उतार कर वापस आ गए लेकिन मैं जैसे ही घर में गई तो सामने बैठे इंसान के उपर जब मेरी नजर पड़ी तो मेरी तो सांसे रूख गई सामने सोफे पर ही हर्ष बैठा हुआ था उसने मुझे नहीं देखा था लेकिन मैं जल्दी से दोड़ती हुई भाबी के कमरे में आ गई जहां पर भाबी बिल्कुल ठीक बैठी हुई मुस्कुरा रही थी ये क्या भाबी जब आप बिल्कुल ठीक हैं तो आपने ऐसा मजाग करके मुझे यहां क्यों बुलाया अरे यहां आओ तो सही ये जो बाहर आदमी नहीं बैठा ये मेरी बहन के रिष्टे के लिए आया है मैंने इसे यहीं पर ही बुला लिया ताकि तुम्हारे भाई इससे खुल कर मिले और साथ ही एक दूसरे से बात कर ले क्योंकि उसके माता पितन नहीं है और इसे जो कुछ करना है खुद ही करना है भाई बहुत ही ज़्यादा खुश होकर बता रही थी मैं उनकी मुझे तरफ देख रही थी अगर आपको इससे रिष्टा करना है तो मुझे जूट बोलकर यहाँ पर बुलाने का क्या मकसद बनता है मैं सच में भावी से नराज हो चुकी थी इसलिए कोई भी बात नहीं कर रही थी वो मुझे मनाने के लगतार कोशिश कर रही थी लेकिन मैं एक तरफ मु बना कर बैठ गई कुछ देर बाद ही भाई ने हम सब से कहा कि खाना लगाएं मैंने ना चाहते हुए भी खाना लगाया और इस पर मुसीबत थी कि मुझे वो खाना वहां उसके साथ बैठ कर खाना भी पड़ा हर्ष की नजरे लगतार मुझे ही देख रही थी तो मैं बहुँ ज़्यादा परिशान हुई अभी हम खाना खा ही रहे थे कि आमन और मोहन वो दोनों भी यहां आ गए अरे वाँ यहां तो बड़ी पार्टी हो रही है वो भी हमारे भी नही आमन ने आते ही पनीर उठाया और उसे खाते हुए उची आवाज में सबसे बाते करने लगा जब यह दोनों आये थे तब हर्ष वाश्रूम में चले गए थे लेकिन अमन उनको देख चुका था और लगातार इंतजार में था लेकिन हर्ष जा चुका था उसे कुछ जुरूरी काम था मोहन और अमन को भी भाई ने ही बुलाया था वो आज सब को सर्प्राइज दे रहे थे मेरी तो जान पर ही बनी हुई थी आमन और मोहन जा चुके थे और मोहन मुझसे कह कर गए थे कि मैं अभी कुछ दिन और यहीं पर रहूं मैं अगले कुछ दिनों तक यहीं पर रही और भाई के साथ जाकर शौपिंग करती रही भाई की हर बात हर्ष से सुरू होती और जाकर हर्ष पर ही खतम होती क्योंकि वो बहुत जादा खुश थी और साथ में वो तारीफे भी करती रहती थी एक दिन हम शौपिंग कर रहे थे तो भावी को याद आया कि साड़ी के मैचिंग का बुलाऊ सो वो दुकान पर ही छोड़ कर आ गई मेरे पास बहुत जादा सामान था इसलिए मैं वही पर एक साइड में सारा सामान लेकर बैठ गई और भावी से कहा कि आप जाएं और सारा सामान उठा कर ले आएं भाबी चली गई और मैं वही पर एक ही तरफ होकर बैठ गई तबी मुझे अपने पास किसी के होने का एसास हुआ तो वो खर्श ही था मैंने उसे कहा कि तुम क्यों लगातार मेरा पीछा कर रहे हो क्या चाहते हो तुम तो वो कहने लगा मैं तुम्हारे पीछे क्यों आऊंगा वो कहने लगा तुमने क्यों अपने आपको ऐसे डर में बंद कर लिया है कि जहां आसपास तुम्हारे सिर्फ परिशानिया ही हैं वो मुझे बहुत हैरत से ये सवाल पूछ रहा था ना जाने कब के रुके हुए आंस मेरे उसके ये पूछने पर छलक पड़े वो आगे बढ़ा और मुझे एक टीशू दिया मुझे पता नहीं कि मैंने किस अंदाज से वो टीशू पकड़ा और फिर मैंने उससे अपने आंसू साफ किये कुछी देर में भाबी भी आ गई मुझे नहीं पता उन्होंने देखा या नहीं लेकिन उन्होंने मुझे कुछ सवाल नहीं किये वो चुप चाप होकर मेरी तरफ देखती रही मेरी सूजी हुई नाख और आंखे उन्हें बहुत कुछ बता रही थी भाबी ने मुझे बहुत प्यार से पूछा कि क्या हुआ है मैंने बहुत शान्ती से जवाब दिया कि मम्मी पापा की बहुत जादा यादा रही है उन्होंने मुझे गले से लगाया और अपने साथ लेकर चल पड़ी आज की शोपिंग इतनी ही थी क्योंकि मेरी तब्यद ठीक नहीं थी जब हम लोग घर पहुँचे तो उल्टा सिदा कह रहे थे कि मैं उसके भाई का ख्याल ठीक से नहीं रखती हूँ और मैं बहुत लापरवा हूँ भाई से यह बात बिलकुल बरदास्त नहीं हुई और वो मेरी तरह बड़े और पूछने लगे कि ये सब क्या है बच्चा भाई हमेशा मुझे बच्चा कहकर ही बुलाते थे अरे ये क्या बताएगी हमारी तो किस्मत ही खराब थी जो हमने इसे अपने घर में जगा दी बस इसे यहीं रखे अब अपने घर में मेरा इसके साथ अब कोई रिष्टा नहीं मैंने एकदम से जब महुन की ये बात सुनी तो मैंने भाई से कहा कि अभी इस मेरे भीया ने बुलाया था जैसे ही हर्ष घर में आये तो उनकी नजर मोहन पर पड़ी जब मोहन ने हर्ष को देखा तो दोनों के आसू एकदम छलक पड़े मोहन आगे बड़े और हर्ष को गले से लगा लिया ये तो मेरा भाई है जो कुछ सालों पहले कहीं गायप हो गया और अब ये यहां एकदम से ये सब क्या है दोनों भाई अतीद में चले गए जहां उन्हें एकदम से सब कुछ याद आने लगा वो कहने लगे कि जब मम्मी का देहान्थ हुआ तब मैं उस वक्त आर्मी जोइन कर चुका था और आर्मी वालों की नोकरी ऐसी ही होती है कभी हां तो कभी वहां और जब एक दिन मेरी ट्रेनिंग खतम हुई तो मुझे बॉर्डर के बिलकुल पास तेनात कर दिया गया वहां एलाट का निशान तो लगा हुआ था लेकिन मुझे रात के अंधेरे में पता नहीं लग सका आज फिर मैंने बॉर्डर क्रोस कर लिया और फ फिर मैंने अपनी चेन उतार कर एक दोस्त को दी कि अगर मैं यहां मर गया तो ये चेन मेरे देश मेरे पापा के पास पहुँचा दे और मुश्किल ये हुई कि मुझसे पहले वो वही पर मर गया और बस अकबार में उसके मरने की खबर दे दी गई और उसमें उसकी चेन को बहुत जूम करके दिखाया गया मेरे घरवालों ने जब ये खबर पड़ी तो रो पीट कर मुझ पर सबर कर बैठे हमारे चाचा और ताउ तो बहुत खुश थे कि चलो एक बेटा तो गया अब सारी जादाद के वारिस हम सब खुद ही होंगे इसलिए वहां मेरा एक दम से उन सब के सामने आ जाना खत्रे से खाली नहीं था इसलिए मैं किसी के सामने नहीं आया लेकिन मेरे पापा ने वही बॉर्डर के पास ही डेरा लगा लिया क्योंकि वो ये समझते थे कि मैं जिन्दा हूँ और एक उनकी दुआउने मुझे जिन्दा रखा उनकी कैद से जब मैं निकला तो मेरे पिता वही बॉर्डर के पास एक जुगी में रहते थे उनका हूलिया अभी तक ऐसा ही था कि मैं इतने टाइम बाद उनको एक नजर में पहचान सकता था जब वो मेरे पास आए तो मैं उनको अपने साथ ही घर लेकर आ गया अब इतने साल जेल में रहने के बाद और इतना जुल्म सहने के बाद कुछ तो असर होता ही न मैं अपने घर का पता पूरे तरीके से भूल चुका था और पापा के भी बुढ़ापे की वज़े से और सदमे की वज़े से यादास्त कम हो गई थी फिर मैं भटकते हुए वापस अपने शहर में आ चुका था जहां मैंने एक स्कूल में पढ़ाना शुरू कर दिया वहां मैंने एक दिन अमन को देखा क्योंकि ये मेरे कैद के दोरान बहुत ज़्यादा छोटा था लेकिन इसके गाल पर ये हलाल निशान इसकी निशानी बन गया और मैंने इसको पहचान लिया और फिर मैंने इसे खूब दोस्ती की और मैंने इसे सब कुछ बता दिया उसने मुझसे कहा कि ये मुझे हर सूरत में अपने साथ घर लेकर जाएगा फिर एक दिन मैंने भावी को देखा तो मुझे कॉलिज का वक्त याद आ गया जब हम एक दूसरे को पसंद करते थे आमन कहने लगा कि यही आपको अपने साथ घर लेकर जा सकती है और फिर मैंने इस से मेल मिला बढ़ाने की कोशिश की लेकिन पुरानी बातों की वज़े से इस औरत ने मुझे जरा भी भाव नहीं दिया बलकि इसने हमेशा ही मुझे से बहुत सक्त और तंग लहजे में बात की और फिर उसने अमन की भी कोई बात नहीं मानी पापा जी मेरे साथ ही हैं एकदम से पिछले कमरे से बहुत ही जादा बुड़े आदमी निकले और आते ही अपने तीनों बेटों को और मुझे गले से लगा लिया अब हम सब बहुत ही जादा खुश थे लेकिन अमन की खुशी तो दुगनी थी क्योंकि वो सबसे छोटा होने की वज़े से सबसे जदा अपने माँ पापा को मिस करता था लेकिन उसे माँ तो नहीं मिल सकती लेकिन इतने सालों बाद उसके पापा उसे मिल गए थे फिर आमन ने अकेले में मुझे से बोला प्लीज भाबी मुझे भी आप माफ कर दो, मैंने भी आपको बहुत तंग किया है, मैं तो आपके सिर्फ मजे ले रहा था और आपको डरा रहा था, मुझे पता चल गया था, कि उस रात आपने मुझे उस लड़की के साथ देख लिया था, मैं डर गया था, कि कहीं आप मेरे बारे में सारी बाते भीया को ना बता दें, मैं आपके दिल से इज़्जत करता हूँ और आप मेरी मा समान हैं, फिर मैंने भी आमन से माफी मांगी कि मैंने भी तुम्हारे बारे में ना जाने क्या-क्या गलत सोच लिया था, हम दोनों ने एक दूसरे को माफ कर दिया था, आपकी क्या राय है? कॉमेंट करके जुरूर बताईएगा। दोस्तो आपको हमारी ये मज़धार कहानी कैसी लगी? आप हमें कॉमेंट बोक्स में जुरूर बताएं। यदि आपके पास भी ऐसी कोई प्यारी सी कहानी है य़ फिर ऐसी कोई कहानी जिससे कुछ शिक्षा मिले तो आप हमारे साथ उसको जरूर शेयर करें दोस्तो यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और ऐसी ही दिल को छू लेने वाली प्रेर नदायक कहानिया सुनने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें यदि आप हमें फेस्बूक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेस्बूक पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें तो दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसी ही जबर्दस कहानी ये टीप्स के साथ नई वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद आप से भी अपना ख्याल रखना आपका दिन शुब वा मंगल में हो